आज के समय में डाइबटीज का होना एक आम बात हो गई है। सिर्फ अधिक उम्र के लोगों में ही नहीं, आज के समय में बच्चे भी डाइबटीज की चपेट में आ रहे हैं। एक समय था जब 40-50 साल के उम्र के बाद ही डाइबटीज जैसी बीमारिया हुआ करती थी। लेकिन अब खराब, जीवन शैली और लाइफस्टैल के कारण छूटे बच्चे भी इसकी चपेट में आ रहे हैं। विश्व स्वास्ते चंगठन के अनुसार आज के समय में पूरे विश्व में लगभग 350 मिलियन लोग इस बीमारी से पीडित हैं। और अगले कुछ वर्षों में इसंख्या दुगुनी हो जाएगी। डियाबिटीज मेटाबोलीजम संबंधी बीमारियों का सम्मू है, जिसमें लंबे समय तक बलड में शूगर का लेवल ज्यादा रहता है। हाई बलड शूगर के लक्षणों में बार बार पेशाबाना, प्यास लगना और भूख में वृध्धी होती है। यदि इसका इलाज ना किया जाए तो डियाबिटीज कई गंभीर समस्याओं का कारण बन सकता है। ट्रीट्मेंट भी करवा रहे होंगे। लेकिन फ्रेंडस किसी भी बीमारी के लिए आयरुवेदिक उपचार सबसे बेस्ट होता है। फ्रेंडस आप सूच रहे होंगे कि आयरुवेदिक चीज़े तो बहुत है। कौन सी इस्तिमाल करें कौन सी नहीं। फ्रेंड्स आपकी इसे उलजन का समधान लेकर आए हैं क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ऐसा प्रोड़क्ट जो बिल्कुल नैचुरल और आयरुवेधिक है और फ्रेंड्स इस प्रोड़क्ट का नाम है सुनोवा कंपनी का डियाबिटिक के है दोस्तों ही मेडिसिन पूरी तरह से ऐरुवेधिक है और शुगर को पूरी तरह से कंट्रोल करती है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इसके अंदर कौन-कौन से इंग्रेडियंट्स है और आपकी बोड़ी में कैसे काम करते हैं कैसे ये शूगर को कंट्रोल करती है? Friends, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके इंग्रेडियंट्स की. ये तीन प्रकार की ओशदियों के एक्स्ट्रैक्ट को मिलाकर बनाई गई है. सबसे पहले जो इंग्रेडियंट्स है वो है मेथी. दोस्तों मेथी बलड में मौझूद ग्लुकोस की लेवल को कम करने में मदद करती है. साथी मेथी में अमिनो एसिड होता है जिससे एंटिबायोटिक प्रोपरटीज माना जाता है जिससे इंसुलन सेंसिटिविटी बढ़ती है और खून में मौझूद शूगर को तोड़ने में मदद मिलती है. फ्रेंट्स दूसरी ओशेदी है गुड्मार ये भी एक आयरुवेदिक ओशेदी है गुड्मार में कुछ अथैरो क्लैरोटिक गुण होते हैं जिससे ये धमनियों में वसा का जमाव को रोखता है इसके लावा गुड्मार बलड शूगर के लेवल को भी कम करने में मदद क करता है फ्रेंट्स गुड्मार की पत्तियों में ऐसे गुड्म होते हैं जो मीठा खाने की तलब को कम करता है यानि कि इसके सेवन से आपका मीठा खाने का मन नहीं करेगा अब बात करते हैं तीसरी ओशेदी की जिसका नाम है दारु हरिद्रा ये इंसुलीन की सर्कुलीशन को बढ़ाता है यानि कि इंसुलीन के स्तराव को बढ़ाता है और पैंक्रियाज में बीटा सेल को बढ़ाने में मदद करता है फ्रेंट्स ये तीनों ही आयरुवेदिक औश्यदिया है जो एक साथ मिलकर हमारी बाड़ी में रुकी हुई इंसुलीन की प्रोड़क्शन को ब कैपसुल रात को लेना है। दोस्तों सुनोवा कमपनी की ये डाइबिटिक केर मेडिसिन पूरी तरह से सेफ है। और फ्रेंट्स इसकी खास बात ये है कि इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ये आउशदी क्लिनिकली अप्रूवड है और ये पूरी तरह से आयरुव और ये बहुती जल्दी फायदा भी पहुँचाती है। दोस्तों इस मेडिसिन को हजारों लोग इस्तिमाल भी कर रहे हैं और एक हेल्दी लाइफ इंजोई कर रहे हैं। फ्रेंट्स इसे आप फिलिप कार्ड और अमेजोन जैसी बड़ी वेबसाइट से भी ऑनलाइन खरी फ्रेंट्स आपके फ्रेंट्स फैमिली मेंबर्स जो इस बिमारी से परिशान हैं फ्लीज उनको ये वीडियो जरूर दिखा देना। अगर आपको शूगर नहीं है और आप किसी शूगर के मरीज को जानते हैं तो भी इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि सभी लोग इस भूत भूत धन्यवाद आपका दिन शुब रहे।